Hello friends, welcome back to my channel. आज हम कर रहे हैं class2 का हिंदी का चैप्टर नंबर नाइन, पार्ट नंबर नौ, शास्त्री जी। ठीक है, शास्त्री जी इसको हम पढ़ेंगे और थोड़ा ध्यान से धीरे धीरे पढ़ेंगे, क्योंकि ये जो चैप्टर है हमारा, ये जो पार्ट है हमारा, इसके अंदर क्या है, थोड़े थोड़े से कठिन शब्द हैं, तो आपको पढ़ने में थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है, तो इसको हम धीरे धीरे पढ़ेंगे। ठीक है, श्री लाल बहादुर शास्त्री भारत के दूसरे प्रधानमंत्री थे। ठीक है, उनका जन्म दो अक्टूबर उन्नीस सौ चार को मुगल सराय, उत्तर प्रदेश में हुआ था। उनके पिता का नाम शारदा प्रसाद श्रीवास्तव एवं माता का नाम राम दुलारी था। उनका बचपन बहुत अभावों में बीता। बीता, ठीक है, बीता नहीं है, बीता। जब वे बहुत छोटे थे तभी उनके पिता का स्वर्गवास, स्वर्गवास मतलब क्या होता है, उनका निधन हो गया, यानी कि उनकी मृत्यु हो गई, मौत हो गई उनकी, हो गया। कठिन परिस्थितियों, परिस्थितियों, परिस्थितियों में उन्हें निडर, दृढ़ निश्चयी, दृढ़ निश्चयी व सच्चा देशभक्त बना दिया। देश को स्वतंत्र कराने के लिए वे कई वर्षों तक कारावास में रहे। जेल में रहते हुए भी वे कभी अंग्रेजों के सामने नहीं झुके। एक बार शास्त्री जी नैनी जेल में थे। उनके घर से समाचार आया कि उनकी पुत्री बहुत बीमार है। पुत्री यानी कि उनकी बेटी बहुत बीमार है। सभी ने शास्त्री जी से कहा कि अगर वे पुत्री की बीमारी के बारे में लिख कर दे दे तो उन्हें जेल से सशर्त कारामुक्ति मिल जाएगी। ठीक है, परंतु वे नहीं माने। उन्होंने कहा, मैं देश की आज़ादी के लिए जेल आया हूँ, मगर अगर मैं अपनी बीमार पुत्री से मिलने चला जाऊंगा तो देश का क्या मुंह दिखाऊंगा। ठीक है, शास्त्री जी ने किस तरीके से कहा ना, बहुत ही अच्छी सी उनकी कहानी थी, बहुत ही सुंदर सी, कि अगर वो चले जाएंगे तो फिर वो अपने देश को कैसे मुंह दिखाएंगे। बहुत सिंपल सी, बहुत ही छोटी सी है, पर बहुत अच्छी है, है ना, नॉलेजेबल है। अंग्रेज सरकार को शास्त्री जी के सामने झुकना पड़ा।
उन्हें बिना किसी लिखित अनुमति के घर जाने दिया गया। शास्त्री जी घर पर पहुँचे तो उन्हें देखते ही सब चुप हो गए। तब उन्हें पता चला कि उनकी बेटी की मृत्यु हो गई है। मृत्यु यानी कि उसकी मौत हो गई है। शास्त्री जी की आंखों में आंसू आ गए, परंतु उन्होंने दिल पर पत्थर रख लिया और बेटी के अंतिम संस्कार के पश्चात पुनः देश की सेवा में लग गए। तो इसके जो है कुछ कठिन शब्द है, हम उसको देख लेते हैं जो आपको नहीं समझ में आए होंगे ना। देशभक्त यानी कि देश के लिए सब कुछ न्यौछावर कर देने वाला, यानी कि देश के लिए सब कुछ छोड़ देने वाला, एक तरीके से आप ऐसे सोच सकते हैं ना कि देशभक्त है यानी कि उसने अपने देश के लिए सब कुछ छोड़ दिया, उसे किसी चीज़ से कोई मतलब नहीं है, अपने परिवार से भी नहीं, किसी भी चीज़ से नहीं। स्वतंत्र यानी कि आज़ाद, ठीक है, स्वतंत्र यानी कि आज़ाद या मुक्त भी हम बोल सकते हैं, दोनों सही है ना। कारावास यानी कि जेल। सशर्त कारामुक्ति यानी कि कुछ समय के लिए शर्तों के साथ जेल से बाहर जाना। सशर्त यानी कि कुछ शर्तों के लिए कुछ समय के लिए जेल से बाहर जाना। अनुमति यानी कि इजाज़त, ठीक है, किसी से अनुमति लेना यानी कि किसी से इजाज़त लेना। मृत्यु यानी कि देहांत, ठीक है, इन्हें भी आप लिख सकते हैं शुद्ध करके। कैसे लिखते हैं? प्रसिद्ध, प्रसिद्ध, इसमें दह आधा बना हुआ है ना, तो करेक्ट तरीका ये होता है लिखने का। हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं और इस तरीके से भी। और परंतु अंक की बिंदी लगी है ना यहाँ पे, तो परंतु ऐसे भी लिख सकते हैं और परंतु ऐसे भी लिख सकते हैं। तो ये पाठ आपको कैसा लगा है प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching. और अगर क्वेश्चन आंसर चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा, मैं आपको क्वेश्चन आंसर भी शेयर कर दूँगी।